नमस्कार दोस्तों, PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra ka Pher के ऑडियो बयालीस में आपका स्वागत करती हूँ। पिछली कड़ी में हमने सुना कि सत्यभामा उनके उद्यान में लगे पारिजात वृक्ष को माता को दिखाना चाहती थी, परंतु माता कहीं मिल नहीं रही थी। आइए सुमति द्वारा अब आगे की कहानी सुनते हैं। इस बीच रुक्मणी इंद्रलोक में थी। इंद्राणी देवी उनको यह बता रही थी कि कैसे अप्सरा और गंधर्व महिलाओं को इंद्राणी देवी उनको यह बता रही थी कि कैसे अप्सरा और गंधर्व महिलाओं को नरकासुर ने जाल में फंसाया था। माता ने उन्हें मुक्त करने के लिए स्वयं वहां जाने का निश्चय किया, परंतु इंद्राणी देवी ने माता को उनका रूप लेकर भेष बदलकर जाने का सुझाव दिया, क्योंकि वह दिव्य महिलाओं को उनके भ्रम से जगाएगा और वे यहाँ लौट आएंगी। और नरकासुर भी यह सोचकर प्रसन्न होते हुए निशस्त्र हो जाएगा कि उसने मुझे अपनी मायावी दुनिया में फंसा लिया है। वास्तव में माता इंद्राणी देवी के रूप में प्रच्छन्न नरकासुर के राज्य में गईं और उन्होंने यह बात श्री कृष्ण से भी छुपाई, जो एक अद्भुत उपलब्धि थी। ऐसा कभी ही होता है कि वे अपने विचारों और कार्यों को एक दूसरे से छिपा सकें, परंतु कभी-कभी यह उनकी लीला का हिस्सा होता है। वह उनका ध्यान सत्यभामा से नहीं हटाना चाहती थी, इसलिए उन्होंने इस संकट में कार्य को पर्याप्त सावधानी से शुरू किया। इस बीच उनकी लंबी अनुपस्थिति के कारण पूरे द्वारका में समाचार तेजी से फैल गया कि माता को उस देवरूपी आकृति ने पकड़ लिया है। जब वे अफवाहें सत्यभामा के कानों तक पहुंची तो उन्हें अपनी सहपत्नी से आगे निकलने की खुशी अत्यंत दुख में बदल गई और वह विलाप करने लगी। तुम श्री कृष्ण के आश्चर्य की कल्पना कर सकती हो जब उन्होंने आंतरिक रूप से अपनी प्रिय पत्नी को नरकासुर के बगल में इंद्राणी देवी के रूप में देखा। सुमति यह सोचकर हंस पड़ी। उन दोनों में एक निराली हास्यवृत्ति है और वे एक दूसरे के साथ खेलना पसंद करते हैं, परंतु ये कोई मजाक नहीं था, यह एक गंभीर स्थिति थी। जब नरकासुर ने माता को उनके भेष में आते हुए देखा तो उसने तुरंत उन्हें स्वर्ग की रानी समझ लिया और उसने स्वयं वास्तव में विश्वास किया कि वह एक देव बन गया है।
उसका मानना था कि इंद्राणी ने इंद्रदेव को त्याग दिया था और वह स्वेच्छा से उसके पास आई थी और उसने इन्हें अपनी शक्ति की स्पष्ट स्वीकृति के रूप में देखा। गर्व से उसने यह कहते हुए अपनी सभी बंदियों को यह दिखाया कि वह और इंद्राणी एक वैकल्पिक आकाशीय दुनिया का निर्माण करेंगे, जहाँ वे सभी निवास कर सकेंगी। इंद्राणी देवी उसकी पत्नी होंगी और वह नया इंद्रदेव होगा। अप्सरा और गंधर्व महिलाओं ने तुरंत उस घोषणा के पार देखा और उस भ्रम से बाहर निकलने में सक्षम हो गईं, जिसने उनके मन में प्रवेश किया था। वे बहुत लज्जित होकर माता के पास आईं और उनसे विनती की कि वे उन्हें तुरंत स्वर्ग लौटने की अनुमति दें, परंतु उन्होंने उन्हें रोकने और लोगों को उनके मानसिक कारागार से मुक्त करने में सहायता करने के लिए कहा। उन्होंने माता को बताया कि अगर किसी सेना ने संपर्क किया तो सभी बंदी स्वयं को मार देंगे, क्योंकि उन्हें विश्वास हो गया था कि इससे उन्हें नई दिव्य दुनिया में प्रवेश करने में सहायता मिलेगी जो नरकासुर बना रहा था। एक अप्सरा ने बताया कि उस स्थान पर भारी पहरा है, जैसा कि स्वयं नरकासुर पर भी है। उसे पकड़ने का एकमात्र उपाय उसे अपने पहरेदारों से अलग करना है। यह अनुभव करते हुए कि श्री कृष्ण ने उनके ठिकाने का पता लगा लिया है, माता ने उन्हें जानकारी वापस भेजना शुरू कर दिया। उन्होंने उनकी सहायता मांगी, परंतु उन्हें बताया कि वह सेना नहीं ला सकते हैं और उन्हें सत्यभामा के साथ अकेले जाना होगा। फिर कृष्ण ने उन्हें सलाह दी कि परिसर में एक बड़ी झील है और उसके लिए सबसे अच्छी पद्धति यही होगी कि वह एकांत में नरकासुर को उस झील की ओर आकर्षित करें, ताकि वह और सत्यभामा उसे मार सकें। माता ने इसके लिए योजना बनाना शुरू कर दी। वहाँ द्वारका में सत्यभामा को विश्वास हो गया था कि माता को उस राक्षस द्वारा बहकाया नहीं जा सकता था, चाहे वह कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो। वह निरंतर रोती रही और बोली कि श्री कृष्ण की सबसे प्रिय पत्नी को पकड़ने के लिए वह स्वयं जाकर उसे मार डालेंगी। उनके ऊपर एक परिवर्तन आ गया था और वह एक ऐसी शक्ति में आ गई जो वे भी नहीं जानती थीं कि उनके पास है।
माता ने नरकासुर को अपनी एक नाव पर यह कहते हुए सफलतापूर्वक फुसलाया कि वे आकाशीय दुनिया के कुछ रहस्यों को साझा करने के लिए उसके साथ अकेली होना चाहती हैं। वह एक संरक्षित झील थी और उसने सोचा कि वे सुरक्षित हैं तो तट पर अपने पहरेदारों को छोड़ने के लिए वह तैयार हो गए। वे झील के बीच गए और जहाँ कोई पहरेदार न पहुँच सके। वे झील के बीच गए जहाँ कोई पहरेदार नहीं पहुँच सकता था और वहाँ श्री कृष्ण प्रकट हुए और उसके साथ घंटों तक युद्ध किया। उस शक्तिशाली असुर के कमज़ोर हो जाने पर सत्यभामा ने अंतिम वार करने के लिए भाले को उसकी छाती में मार दिया। माता पीछे हट गईं और अपनी प्राकृतिक रूप को फिर से धारण कर लिया। अधिक कठिन कार्य अभी भी सामने था कि बंदियों को आत्महत्या करने से रोकना। यह अप्सराएँ और गंधर्व थे जिन्होंने स्वयं नरकासुर के भ्रम की शक्ति का अनुभव किया था, जो दूसरों पर उनके द्वारा डाली गई माया को तोड़ने में सक्षम थे। श्री कृष्ण और सत्यभामा तब उन्हें मुक्त करने के लिए आए। आज तक सत्यभामा का मानना है कि उन्होंने माता को नरकासुर के चंगुल से मुक्त कराया था। उसके बाद उनकी ईर्ष्या गायब हो गई। पहले उनमें आत्मविश्वास की कमी थी और वह श्री कृष्ण के प्रेम के प्रति अनिश्चित थीं। अंततः वह माता की तरह एक शाही घराने में पैदा नहीं हुई थीं। वह एक राजकीय अधिकारी की पुत्री थीं और इस वजह से वे स्वयं को औरों से कम समझती थीं। एक बार जब उनकी आँखें खुली तो उन्होंने अनुभव किया कि श्री कृष्ण सभी को समान रूप से प्रेम करते हैं, जो हम में से बहुत से लोग अभी तक नहीं समझ पाए हैं। जैसे वह अपनी प्रिय पत्नी रुक्मणी से प्रेम करते हैं, वैसे ही वह हम में से हर एक से प्रेम करते हैं। हम में उनका प्रतिबिंब देखते हैं। सुमति ने जैसे ही अपनी बात समाप्त की, उनका स्वर शांत हो गया। कुछ क्षणों की चुप्पी के बाद मैंने बोला, मैंने नरकासुर की हार के बारे में सुना था, परंतु विवरण कभी नहीं जानती थी। मुझे नहीं लगता कि बहुत से लोग इस लीला में माता की भूमिका के बारे में जानते हैं। बहुत कम लोग जानते हैं। अगर अंजलि नहीं होती तो मुझे कभी नहीं पता चलता। मुझे याद है कि माता कुछ महीनों के लिए गायब हो गई थीं, परंतु मुझे कभी भी इन अफवाहों पर विश्वास नहीं हुआ कि उन्हें नरकासुर ने पकड़ लिया है। हम में से कई लोगों ने सोचा कि वह यात्रा कर रही थीं या फिर विदर्भ घूमने गई थीं।
इस घटना के बारे में मुझे जो बात याद आती है, वे ये है कि माता ने कभी अपनी सुरक्षा के बारे में नहीं सोचा। उन्होंने स्वेच्छा से स्वयं को बड़े खतरे में डाल दिया। यह कहानी बहुत अलग तरीके से समाप्त हो सकती थी। मुझे संदेह है कि किसी कारण उन्होंने श्री कृष्ण से पहले परामर्श नहीं किया। जब मैं उस भयंकर नरकासुर के साथ उसकी नाव पर माता के बारे में सोचती हूँ, मुझे एहसास है कि वे हमारे लिए कितना सहती हैं। श्री कृष्ण समय पर ना पहुँचे होते तो क्या होता? माता एक दिव्य जीव है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन जब ऐसे जीव एक मानव रूप धारण करते हैं तो कुछ हद तक वे हम सभी के समान कमजोरियों के अधीन होते हैं। अंजलि ने मुझे बताया कि जब माता द्वारका लौटी तो उसने देखा कि उनका देह कितना थका हुआ था। पूरे प्रकरण ने अपना असर दिखाया था और फिर भी वह अडिग थीं। उनकी आत्मा मजबूत थी और वह तुरंत यहाँ यह देखने के लिए आई कि महिलाएं कैसी हैं। द्वारका लौटने पर नरकासुर द्वारा बंदी बनाई गई कुछ व्यक्तियों को उनके परिवार द्वारा अस्वीकार कर लिया गया था। उनके परिवार द्वारा अस्वीकार कर दिया गया था। यह माता ही थी जिन्होंने उनके मन को शांत किया, उनकी गरिमा की भावना को जगाया और उनके परिवारों को उनका वापस स्वागत करने के लिए मनाया। यहाँ मेरे सभी वर्षों में मैंने उन्हें दूसरों की सेवा करने से कभी झिझकते नहीं देखा और उनका वह व्यवहार मेरा आदर्श, मेरी प्रेरणा रहा है। सुमति, क्या सीता माँ ने जब लंका में प्रवेश किया था तो जो हुआ था, क्या वह उससे बहुत अलग है? उन्होंने स्वेच्छा से स्वयं को बहुत खतरे में डाला था ताकि श्री राम वह कर सकें जो करने की आवश्यकता थी। जब आप बोल रही थी, मैं उन दोनों घटनाओं के बीच कई समानताएं देख पा रही थी। तुम सही कह रही हो सुजाता, मैंने ऐसा नहीं सोचा था। इनके जीवन में कई समानताएं हैं। जैसे कि तुम जानती हो, बहुत से लोग मानते हैं कि माता अपने पिछले जन्म में सीता थीं। हमारे चिंतन का समय समाप्त होने वाला था। एक घंटा बीत चुका था और कुछ औरतें अब कदाचित सुमति की सहायता की खोज में वाटिका में प्रवेश कर रही थीं। सुबह के खाने का समय हो गया था और हम जाने के लिए उठे, यह जानकर कि ये माता की शिक्षा थी। वह आपको सांसारिक जीवन की दैनिक आवश्यकता को पूरा करने में विफल नहीं होने देती हैं।
दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगली कड़ी में हम ईशान के प्रस्थान के बारे में जानेंगे। आप सबका बहुत बहुत आभार।